दोस्तों स्वागत है आपका एक और धमाकेदार video में। आज की video में मैं आपको एक ऐसी strategy बताने वाला हूं जिसको यूज करके आप अपनी ब्लॉग पोस्ट को Google में रैंक कर सकते हो, अपने ब्लॉग पे Google से traffic लेके आ सकते हो। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके ब्लॉग पे traffic नहीं आता है, दिन रात एक करते हैं आर्टिकल लिखने में, कीवर्ड्स ढूंढते हैं, लेकिन उसके बाद भी traffic नहीं आता है। तो इस strategy को follow करना थोड़े टाइम तक और आप देखोगे आपके ब्लॉग पे धीरे धीरे करके Google से traffic आने लग जाएगा। तो चलिए आपको बताता हूँ ये strategy कौन सी है। दरअसल इस strategy को बोला जाता है फीचर्ड स्निप्ट। अब फीचर्ड स्निप्ट क्या होता है, आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे भाई क्या होता है, पहली बार सुना है। लेकिन मैं दावे से कहता हूँ, चाहे आपने इसके बारे में पहली बार सुना है, लेकिन हंड्रेड परसेंट लोगों ने इसे Google में देखा है और हर बंदे ने देखा है। अब मैं आपको बताता हूँ फीचर्ड स्निप्ट क्या होता है और कैसे हम इसकी मदद से अपने ब्लॉग पर traffic la sakte hain. तो पहले बात करते हैं चीज़ होती क्या है। जब भी हम Google पे search करते हैं, कुछ भी कीवर्ड डालते हैं, कोई भी हमारा क्वेश्चन होता है या कुछ भी देखना चाहते हैं, तो Google के पहले पेज पर इस तरीके से ये वाला एक अलग से बॉक्स आ रहा होता है, जहां पे हमें जो भी हमने टाइप किया उससे रिलेटेड चीज़ हमें यहाँ दिख रही होती है। इसको बोला जाता है फीचर्ड स्निप्ट। अब आप लोग कहेंगे ठीक है भाई ये हो जाएगा, लेकिन हम अपने ब्लॉग पोस्ट को ऐसे कैसे लेके आएंगे यहाँ पे, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन एक चीज़ आपको बताता हूँ, एक स्टडी से, एक रिसर्च से ये साबित हुआ है कि आठ प्रतिशत लोग किसी वेबसाइट पे जाने से पहले फीचर स्निप्ट पे क्लिक करते हैं। अब आप कहोगे यार आठ प्रतिशत के लिए हम क्यों करें। आप सोच के देखिए, कोई कीवर्ड है जिस पे दस लाख महीने के सर्चेज हैं और आपका फीचर स्निप्ट पहले नंबर पे आ जाता है उस कीवर्ड के लिए, तो दस लाख का अगर आप निकालोगे आठ परसेंट तो बना अस्सी हज़ार। अगर आपका आर्टिकल हाई सीपीसी वाला है, अस्सी हज़ार पेज व्यूज से अगर आपके पास इस फीचर स्निप्ट से आएंगे तो आप महीने के कम से कम पाँच से छः लाख रुपए कमा सकते हो अगर हाई सीपीसी वाला आपका आर्टिकल है। फीचर स्निप्ट की बहुत ज़्यादा पावर होती है। ये एक तरह से होता है ना, एक डेड जो ब्लॉग होता है जिस पे traffic आ ही नहीं रहा है, अगर आप ये strategy अपनाओगे, थोड़े लॉन्ग टाइम तक अपनाओगे, तो डेड ब्लॉग के ऊपर भी फीचर स्निप्ट की मदद से traffic आ सकता है। अब चलिए बातें तो बहुत हो गई, आप समझ भी गए हो फीचर स्निप्ट होता क्या है। बेसिकली अब मैं आपको बताता हूँ, आपको अपने ब्लॉग पोस्ट जो आपने ऑलरेडी लिख दिए हैं या फिर आप लिखने वाले हो, उनको कैसे आप इस जगह पे फीचर स्निप्ट में लेके आ सकते हो। पूरा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। इतना आसान है ना कि कोई बच्चा भी कर लेगा। दोस्तों ये जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ ये उन सभी लोगों के लिए है, चाहे आप blogger यूज करते हो या फिर wordpress यूज करते हो। और सबसे ज्यादा आसान तरीका है अपने ब्लॉग पे Google से traffic लेके आने का। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपने आर्टिकल लिखा हुआ है उसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो भी आपने टाइटल में अपना मेन कीवर्ड दिया होगा उसको कॉपी करना है। तो मेरे केस में यहाँ पे है पेट कम करने की असरदार एक्सरसाइज, तो मैंने इसे कॉपी किया।
Google पे आना है, सिंपल इसको पेस्ट करके एंटर कर देना है। देखा कितना आसान है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखना है कि जो भी आपने ये कीवर्ड एंटर किया Google पे, इससे रिलेटेड पहले पेज पे क्या आपके पास फीचर स्निप्ट शो हो रहा है या नहीं हो रहा। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया फीचर स्निप्ट क्या होता है। इस तरीके से हमारे पास शो होता है। इसमें लिस्ट भी हो सकती है, जैसे 1 2 3 4 5 ये लिस्ट है, और यहाँ पे पैराग्राफ भी हो सकता है, यानी नॉर्मल भी लिखा हो सकता है। अगर फीचर स्निप्ट शो नहीं होगा, सिंपल इस तरीके से वेबसाइट्स आ रही होंगी, तो आपको इस स्टेप को फॉलो नहीं करना है। आपको ये स्टेप फॉलो ही तब करना है जब यहाँ पे फीचर स्निप्ट आ रहा होगा। तो ये हुआ हमारा पहला स्टेप। दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, जो भी आपने कीवर्ड कॉपी किया है, यहाँ पे पेस्ट किया है, इसको कॉपी कर लें, अपने आर्टिकल में वापस आएं और जो पहला पैराग्राफ है उसके बाद एंटर करें, इस कीवर्ड को पेस्ट कर दें, सेलेक्ट कर लें, बोल्ड करें, यहां से माइनर हेडिंग दे दें। अब wordpress वाले क्या करेंगे, सेम चीज करेंगे, अपनी पोस्ट को एडिट करेंगे और जो फर्स्ट पैराग्राफ होगा उसके बाद इस कीवर्ड को एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पे इसको हेडिंग 4 कर देंगे। सिंपल है, बहुत सिंपल है और इसके अलावा कुछ नहीं करना। अब नेक्स्ट स्टेप मैं आपको बताता हूं, जब आप ये काम कर लेते हो तो आपको देखना है यहाँ पे क्या-क्या चीजें शो हो रही हैं, इसको कॉपी कर लो। अब अगर हिंदी में कर रहे हो तो आपको क्या करना है, Google का एक टूल है Google हिंदी उपकरण, ठीक है, यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पे इंग्लिश में कर रहे हो तो डायरेक्टली अपनी ब्लॉग पोस्ट में पेस्ट कर लें। अब पेस्ट करने के बाद क्या करना है, इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करने हैं। अगर यहाँ पे पैराग्राफ होगा तो उसको तो सीधा कॉपी करो और यहाँ पे पेस्ट कर दो, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस कर दो। चेंजेस कैसे करने हैं मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पे लिस्ट है, लिस्ट मतलब नंबरिंग है, और आप देख सकते हो डॉट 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 आ रहा है। तो हम इस केस में क्या करेंगे, इस आर्टिकल को खोल लेंगे। आर्टिकल को खोलने के बाद देखेंगे सबसे पहले नंबर पे इन्होंने लिया हुआ है वॉकिंग, तो हम क्या करेंगे, इसको कॉपी कर लेंगे पूरा, ठीक है। यहां से कॉपी किया वॉकिंग, और एक एक लाइन में लिखेंगे, ज्यादा नहीं लिखना है। जैसे इन्होंने वॉकिंग लिखा है तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, वॉकिंग ऐसे करता हूँ, और ठीक है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस तरीके से कॉलन लगा लेते हैं और ऐसे कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखो उन्होंने लिखा है वॉकिंग या सैर करने से वजन पिघलने के लिए अच्छा साबित होता है, कि वॉक करने से वजन कम हो जाता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मुझे पता लग गया इन्होंने क्या लिखा है, तो मैं यहाँ पे सिंपली अपनी भाषा में लिख देता हूँ, वॉक करने से वजन जल्दी कम हो जाता है, ठीक है, इतना सा लिख दिया। इसी तरह से मैं क्या करूंगा, पॉइंट्स बना लूंगा कि यहाँ पे दूसरा, दूसरे का, तीसरे का, जितने भी यहाँ पे पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स बना के मैं यहाँ पे लिख लूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पॉइंट्स लिख लिए और अपनी लैंग्वेज में लिखना है। कॉपी पेस्ट करने के बाद उसमें थोड़ा बहुत चेंज करना है। उसके बाद क्या करना है, अपनी पोस्ट पे आना है, इसको सिंपली पेस्ट कर देना है और इसको बोल्ड वगैरह कुछ नहीं करना, नॉर्मल रखना है। और यहाँ से आपको क्या करना है, इसको लिस्ट बना देना है इस तरीके से।
और ऐसे ही सेम wordpress में होगा, जब आप wordpress में जाओगे यहाँ पे ऑप्शन होगा कॉपी पेस्ट करने के बाद लिस्ट का, आपको लिस्ट कर देना है। इसके बाद अपने आर्टिकल को अपडेट कर देना। अब इससे होगा क्या, जब भी कोई पेट कम करने की असरदार एक्सरसाइज लिखेगा तो आपका जो आर्टिकल है उसके चांसेस बढ़ जाएंगे कि आपका आर्टिकल Google में सबसे पहले नंबर पे यहाँ पे फीचर्ड स्निप्ट में आएगा। अगर आप आर्टिकल अच्छा लिखोगे, लो कंपटीशन कीवर्ड्स पे लिखोगे, जैसे कि मैं अपनी वीडियोस में बताता हूं, तो आपका आर्टिकल यहाँ पे आने लग जाएगा। और आप मानोगे नहीं, जैसा कि मैंने आपको video में बताया, आपके आर्टिकल पे इस मेथड को follo करके महीने का अगर उस पे सर्चेज अच्छे हैं तो पचास हजार से एक लाख तक का traffic सिर्फ एक आर्टिकल से आ सकता है और ये वर्क करता है। मैंने खुद पर्सनली अपने काफ़ी सारे blog पे ये काम किया है और एक सौ एक परसेंट आपके लिए वर्क करेगा अगर आप इस चीज़ को follo करोगे अपने हर आर्टिकल के लिए। जस्ट आपको अपना कीवर्ड पेस्ट करना है, अगर उससे रिलेटेड यहाँ फीचर स्निप्ट आ रहा है, सेम चीज़ को कॉपी करके पेस्ट करो और जो इन्होंने लिखा हुआ है उसको अपनी लैंग्वेज में लिख दो और काम आपका हो गया। इतना आसान है इस चीज़ को करना।
तो दोस्तों अगर आप इस strategy को थोड़े लॉन्ग टाइम तक follo करते हो उसके बाद क्या होगा, धीरे धीरे आपके आर्टिकल्स यहाँ पे आने लग जाएंगे। मैं ऐसा नहीं कहता इसको follo करके आप दस आर्टिकल करोगे तो दस के दस फीचर स्निप्ट में आएंगे, लेकिन दस में से दो या तीन भी आ गए ना, आपको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके blog पे, आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, आपका blog फिर जल्दी से रैंक कर जाएगा, इसकी मदद से और पोस्ट भी रैंक करेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल strategy है, इसको यूज़ करके देखना। और एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ कि blogging अगर आपने स्टार्ट करी है तो ये मत सोचा करो एक video से सीख लिया तो बस सब कुछ हो गया। जितना सीखोगे ना इस फील्ड में उतना ही कम है। अगर आपको blogging में अपना करियर बनाना है, अगर आपको blogging से अपने सपने पूरे करने हैं, अगर आपको blogging से अपना सपनों का घर बनाना है, सपनों की गाड़ी लेनी है, पूरी दुनिया को घूमना है, तो सीखना बंद मत करना, हार मत मानना मेरे दोस्तों, सब कुछ मिलेगा। इस फील्ड में बहुत पोटेंशियल है, महीने के लाख लाखों से लेके करोड़ों तक कमा सकते हो, इतना ज़्यादा blogging में पोटेंशियल है। सिर्फ ट्रस्ट करना, मेहनत करना और सक्सेस जरूर मिलेगी। अगर कोई डाउट हो blogging, यूट्यूब और ऑनलाइन अर्निंग से जुड़ा आपका भाई है, पूछ सकते हो, आपकी पूरी हेल्प करी जाएगी। मिलता हूं आपसे ऐसी एक धमाकेदार video के साथ, तब तक के लिए जोश के साथ मेहनत करते रहो, सक्सेस तो जरूर मिलेगी। Bye bye.